नमस्ते दोस्तों, ये वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Stock Market में पैसा कमाने का सबसे सही, सटीक और सरल तरीका। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि आप Stock Market में जो भी काम करते हो उसमें आपको मेन प्रॉब्लम क्या आते हैं। एक बार आपको प्रॉब्लम समझ में आ गए तो सबसे इम्पोर्टेंटली आपको जान लेना है कि वो प्रॉब्लम के पीछे का रीज़न क्या है। और आपको एग्जैक्ट रीज़न जब समझ में आएगा प्रॉब्लम का तो वही एग्जैक्ट रीज़न में आपका सोल्यूशन भी छुपा रहेगा। तो अगर आप रीज़न समझ लेते हो दोस्तों कि मेन रीज़न क्या है आपके प्रॉब्लम का, तो सोल्यूशन अपने आप आपको मिल जाएगा। और जब आपको अपने आप सोल्यूशन मिल जाएगा तो ये सभी प्रॉब्लम आपको हमेशा के लिए आपके मिट जाएंगे और आप Stock Market में एकदम सही, सटीक और सरल तरीके से मार्केट में कंसिस्टेंट बेसिस पे आप एक सक्सेसफुल ट्रेडर बन पाओगे। तो सबसे पहले अभी सीख लेते हैं कि Stock Market में जो काम करते हैं उनका मेन प्रॉब्लम क्या आता है। तो देखो दोस्तों, Stock Market में जो भी आप काम करते हो बाय सेल का, तो मतलब आप एक ट्रेडर हो। ट्रेडर का काम क्या रहता है, इन्वेस्टर हो या ट्रेडर हो, उनका काम एक ही रहता है कि Stock Market में बाय सेल करना है आपको इंस्ट्रूमेंट में। तो Stock Market में जब ट्रेडर कोई भी काम करता है तो सबसे पहला प्रॉब्लम आता है कि उसको लॉस होता है और दूसरा प्रॉब्लम आता है कि उसको बहुत स्ट्रगल करना पड़ता है। ये बिजनेस में अगर इसको आपको एक प्रोफेशन बनाना है, फुल टाइम करियर बनाना है, तो बहुत स्ट्रगल करना पड़ता है। लॉस में दो टाइप के लॉस होते हैं। पहला तो उसका होता है मनी लॉस, मतलब उसका पैसा मार्केट में चला जाता है, और दूसरा जो होता है वो होता है टाइम का लॉस, इसमें बहुत सारा टाइम उसका चला जाता है। तो पैसा उसका कहाँ कहाँ पे चला जाता है, सबसे पहला उसका पैसा चला जाता है ट्रेडिंग में, जो वो बाय सेल करता है उसमें उसको लॉस होता है। फिर उसके बाद क्या होता है, वो ट्रेनिंग लेता है, बहुत सारे वर्कशॉप अटेंड करता है, सेमिनार अटेंड करता है, वहाँ पे उसका लॉस हो जाता है। यहाँ पे दो टाइप का लॉस हो जाता है दोस्तों, एक तो उसको वहाँ पे फ़ी देना पड़ता है और फिर वहाँ पे सीखने के बाद जब वो उसमें ट्रेडिंग करता है वो ट्रेडिंग में भी उसका लॉस हो जाता है। फिर उसका तीसरा लॉस कहाँ पे होता है, वो जो बड़े-बड़े चार्टिंग सॉफ्टवेयर परचेस करता है, वो चार्टिंग सॉफ्टवेयर परचेस करने के लिए उसको बहुत सारा पैसा देना पड़ता है, वहाँ पे भी उसका लॉस होता है। फिर उसका लॉस कहाँ पे होता है, वो क्या करता है, फंस के ऑटो, ऑटो बाय सेल के सिग्नल खरीद लेता है। ऑटो बाय सेल के सिग्नल देने वाले जो सॉफ्टवेयर है, वो ऑटो बाय सेल के सिग्नल देने वाले सॉफ्टवेयर में उसको बहुत सारा पैसा देना पड़ता है, वहाँ पे भी उसका लॉस हो जाता है। फिर वो लास्ट में क्या करता है, सबसे लास्ट में वो अल्गोरिथमिक ट्रेडिंग को ट्राई करता है, तो अल्गोरिथमिक ट्रेडिंग में भी सेम होता है, वहाँ पे उनके ट्रेडिंग सिस्टम का आपको फ़ी देना पड़ता है, वो फ़ी में भी आपका लॉस हो जाता है, और वहाँ पे जो आप ट्रेडिंग करते हो तो ये ट्रेडिंग में भी उसका लॉस हो जाता है। तो ये सभी मनी मॉनिटरी लॉस आपको ट्रेडिंग में झेलने पड़ते हैं, और ये सब प्रोसेस करने के लिए जो टाइम लगता है, ये टाइम में भी आपका बहुत सारा लॉस हो जाता है, बहुत सारा टाइम आपका बर्बाद हो जाता है। फिर स्ट्रगल जो होता है आपका, इसको फुल टाइम ट्रेडिंग करियर बनाने के लिए जो स्ट्रगल होता है, तो सबसे पहला स्ट्रगल जो होता है आपका फाइनेंशियल स्ट्रगल होता है, मतलब आपका बहुत सारा पैसा चला जाने की वजह से आपको फाइनेंशियली बहुत स्ट्रगल करना पड़ता है। फिर दूसरा जो होता है वो सोशली आपको स्ट्रगल करना पड़ता है। जब आपका ट्रेडिंग में लॉस हो जाता है तो जब आपके घर वाले है, फैमिली मेंबर है, फिर दोस्त है, रिलेटिव है, वो सब में एक तरीके का एक इशू बन जाता है, तो उसको भी आपको फेस करना पड़ता है। फिर जो बहुत सारे लोग रिसर्च करते हैं, बहुत सारा trading strategy search find out करने की कोशिश करते हो, उनको एक इंटेलेक्चुअल स्ट्रगल करना पड़ता है, दिमाग पर बहुत जोर लगाना पड़ता है, तो वहाँ पे एक इंटेलेक्चुअल स्ट्रगल भी होता है। और इन तीनों का मिला के समेशन आपको इमोशनली बहुत स्ट्रगल करना पड़ता है ये बिजनेस में। मतलब कभी-कभी आदमी इस हद तक गुजर जाता है कि वो सुसाइड करने की भी कोशिश करता है, ऐसे भी कुछ ट्रेडर लोगों को मैंने देखा है। तो ये सब इससे स्ट्रगल जो होता है, ये स्ट्रगल के पीछे का एग्जैक्ट रीज़न अगर आपको आज पता चलेगा, तो ये एग्जैक्ट रीज़न जब आपको पता चलेगा तभी जाके आपको उसका सोल्यूशन मिल जाएगा। तो ये एग्जैक्ट रीज़न मैं अभी आपको बताने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले आपको एक जर्नी समझना पड़ेगा कि कौन से भी ट्रेडर का जर्नी होता है वो कैसे होता है। तो इनिशियली आदमी क्या करता है, जब आदमी ट्रेडिंग के बारे में सोचता है तो वो एक ट्रेडर बनने की ख्वाहिश रखता है। तो ट्रेडर बनने के लिए उसके पास क्या होना चाहिए, सबसे इम्पोर्टेंट उसके पास एक ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी होना चाहिए। ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी का मतलब होता है जो आपको बाय सेल का एग्जैक्ट क्राइटेरिया जिसमें मेंशन किया हो, एग्जैक्ट रूल जिसमें बताया हुआ हो, उसको हम लोग ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी बोलते हैं। तो वो ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी फाइंड आउट करने के लिए वो क्या करता है, वो रिसर्च करना चालू कर देता है। तो वो रिसर्च कब कहाँ पे करता है, सबसे पहले वो जाके देखता है YOUTUBE के ऊपर। YOUTUBE के ऊपर कोई अच्छा वीडियो मिलता है क्या ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी का, वो सर्च करता है। फिर वो क्या करता है, वर्कशॉप अटेंड करता है, सेमिनार अटेंड करता है, वो चाहे फ्री वाले हो या पेड वाले हो। फिर उसके बाद क्या करता है, इंटरनेट के ऊपर बहुत सारा रिसर्च करता है, वेबसाइट देखता है, आर्टिकल पढ़ता है, बड़े लोगों के बुक पढ़ता है। तो ये सब इंटरनेट के ऊपर रिसर्च करता है। यहाँ पे तीनों जगह पे वो सिर्फ और सिर्फ ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी के बारे में ही सोचता है और उसको एक ऐसा ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी मिल गया ऐसा लगता है। फिर वो क्या करता है, वो ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी का बैक टेस्टिंग बिल्कुल नहीं करता। बैक टेस्टिंग नहीं करता मतलब क्या, बैक टेस्टिंग से हमें क्या पता चल सकता है, बैक टेस्टिंग से हमें ये पता चल सकता है कि ये ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी वाकई प्रॉफिटेबल है क्या। तो वो बैक टेस्टिंग में आपका टाइम, अपना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता। फिर उसी तरीके से वो फॉरवर्ड टेस्टिंग भी नहीं करता ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी का। फॉरवर्ड टेस्टिंग का क्या मतलब होता है, फॉरवर्ड टेस्टिंग से आपको पता चल सकता है कि ये ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी इस्तेमाल करने के लिए प्रैक्टिकल है क्या, आप इसको मार्केट में एग्जीक्यूट कर सकते हो क्या प्रॉपरली। तो वो बैक टेस्टिंग भी नहीं करता, फॉरवर्ड टेस्टिंग भी नहीं करता और इमीडिएटली वो क्या कर देता है, ट्रेडिंग चालू कर देता है। तो इमीडिएटली जब वो ट्रेडिंग चालू कर देता है तो इनिशियली क्या होता है, इनिशियली उसका पहला ट्रेड अगर प्रॉफिट में जाता है तो वो बहुत खुश हो जाता है, उसको लगता है कि उसको जो चाहिए था वो मिल गया। फिर लगातार दो ट्रेड उसके प्रॉफिट में चले जाते हैं तो एक over confidence state of mind में चला जाता है। ये over confidence state of mind में क्या हो जाता है, उसको ऐसे लगता है कि उसको होली ग्रेल ट्रेडिंग सिस्टम मिल गया, ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी मिल गया। फिर उसके बाद एक ट्रेड का एक ट्रेड भी उसका लॉस में चला गया ना, तो वो फिर फियरफुल स्टेट ऑफ माइंड में चला जाता है।
फिर लगातार दो ट्रेड उसमें लॉस लॉस में चले गए तो वो लैक ऑफ कॉन्फिडेंस के स्टेट ऑफ माइंड में चला जाता है। लैक ऑफ कॉन्फिडेंस मतलब उसको ऐसे लगता है कि ये जो ट्रेडिंग स्ट्रेटजी उसने फाइंड आउट किया हुआ है वो ट्रेडिंग स्ट्रेटजी प्रॉपर नहीं है, उसमें और कुछ एडिशन करना पड़ेगा। तो और कुछ एडिशन मतलब क्या करना पड़ेगा, ट्रेडिंग स्ट्रेटजी में उसमें जो रूल रहते हैं वो रूल को अल्टर करना पड़ेगा या फिर जो पैरामीटर उसने यूज़ किए हुए हैं ये पैरामीटर को उसको चेंज करना पड़ेगा। तो ये रूल का अल्टरेशन करने के लिए, पैरामीटर चेंज करने के लिए या ट्रेडिंग स्ट्रेटजी चेंज करने के लिए दोबारा वो क्या करता है, दोबारा वो रिसर्च वर्क चालू करता है। दोबारा रिसर्च वर्क चालू करता है मतलब दोबारा YOUTUBE के वीडियो देखता है, वर्कशॉप अटेंड करता है, इंटरनेट के ऊपर सर्च करता है और दोबारा ट्रेडिंग स्ट्रेटजी फॉर्मुलेट करता है। दोबारा ट्रेडिंग स्ट्रेटजी फॉर्मुलेट करने के बाद दोबारा बैक टेस्टिंग भी नहीं करता, फॉरवर्ड टेस्टिंग भी नहीं करता, डायरेक्टली ट्रेडिंग स्टार्ट कर देता है। दोबारा वही होता है, जब प्रॉफिट में उसके ट्रेड चले जाते हैं तो वो हैप्पी और over confidence state of mind में चला जाता है। कुछ ट्रेड उसमें लॉस में चले गए तो दोबारा वो फियरफुल और लैक ऑफ कॉन्फिडेंस के स्टेट ऑफ माइंड में चला जाता है। फिर उसको ऐसे लगता है कि ये ट्रेडिंग स्ट्रेटजी प्रॉपर नहीं है, उसको फिर से नया रूल पैरामीटर चेंज करना पड़ेंगे या फिर उसमें कुछ एडिशन करना पड़ेगा, फिर से वो रिसर्च करने लगता है। तो ये जो साइकिल है दोस्तों, ये साइकिल उसका month after month, year after year after year चालू रहता है। इसको ये टेक्निकल लैंग्वेज में बोलते हैं पैरालिसिस ऑफ टेक्निकल एनालिसिस। तो ये पैरालिसिस ऑफ टेक्निकल एनालिसिस एक प्रकार का चक्रव्यूह है दोस्तों। यहाँ पे अगर आप फंस जाते हो तो यहाँ से बाहर निकलना आपके लिए बहुत ही मुश्किल हो जाता है। तो यहाँ पे आपको एक बात समझनी पड़ेगी कि ये जो ट्रेडिंग स्ट्रेटजी है, ट्रेडिंग स्ट्रेटजी का काम क्या है। ट्रेडिंग स्ट्रेटजी का काम है आपको सिर्फ एंट्री का प्राइस बताना और एंट्री का प्राइस बताने के बाद एग्जिट का प्राइस बताना, बस यही ट्रेडिंग स्ट्रेटजी का काम है दोस्तों। <coughs> सॉरी, तो ये जो ट्रेडिंग स्ट्रेटजी का काम है, ट्रेडिंग स्ट्रेटजी का काम जब आपका एंट्री और एग्जिट का प्राइस बताना है तो मार्केट में आपका मेन प्रॉब्लम कहाँ पे आता है? मार्केट में आपको मेन प्रॉब्लम आता है एग्जीक्यूशन के टाइम पे। एग्जीक्यूशन के टाइम पे मतलब जब आप एक्चुअली ट्रेडिंग चालू कर देते हो तो एक्चुअल ट्रेडिंग चालू करने के बाद ये जो एग्जीक्यूशन का फेज़ होता है दोस्तों, ये एग्जीक्यूशन के फेज़ में आपको मेन प्रॉब्लम आता है। तो एग्जीक्यूशन के फेज़ में जो मेन प्रॉब्लम आता है उसका सोल्यूशन क्या है मैं अभी आपको बताना चाहता हूँ। तो इसको एकदम सिंपल तरीके से एक एग्जांपल देके मैं आपको बताता हूँ तो आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। उसके लिए मैं आपको एक गेम का एग्जांपल देता हूँ। मतलब एक गेम में जिस तरीके से काम होता है उसी तरीके से ट्रेडिंग में ही काम होता है। तो एक गेम में सबसे सबसे फेवरेट गेम इंडिया में अभी चल रहा है क्रिकेट, तो मैं आपको एक क्रिकेट का एग्जाम्पल दे देता हूँ। तो क्रिकेट में क्या होता है दोस्तों, क्रिकेट में एक बैट्समैन होता है जो बैटिंग का काम करता है। अगर बैट्समैन को बैटिंग करना है तो सबसे इंपॉर्टेंट उसके पास क्या होना चाहिए, उसके पास एक बैट होना चाहिए। तो ये बैट क्या है दोस्तों, ये बैट है क्रिकेट खेलने का टूल।
तो ये हो गया उसका टूल। उसी तरीके से दोस्तों, जिस तरीके से क्रिकेट एक तरीके का गेम है, उसी तरीके से ट्रेडिंग भी एक तरीके का गेम ही है दोस्तों। ये ट्रेडिंग का गेम जो प्ले करता है उस प्लेयर का नाम है ट्रेडर। तो ये ट्रेडर क्या करता है, ट्रेडर मार्केट में बाय सेल का काम करता है। तो बाय सेल का काम करने के लिए उसके पास एक टूल होना चाहिए, तो वो टूल को बोलते हैं ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी। ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी का काम क्या है, कहाँ पे आपको इंटर करना है और कहाँ पे एग्जिट करना है, ये बताना ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी का काम है। तो ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी क्या हो गया, ये ट्रेडिंग का गेम प्ले करने का टूल हो गया। तो अभी मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ दोस्तों, वो सवाल का जवाब मुझे दे दो। मान लो कि दुनिया का जो सबसे बेस्ट बैट्समैन है, सबसे बेस्ट बैट्समैन का अगर बैट मैंने आपको दे दिया, तो वो सब बैट्स बैट्स बैट्समैन का मैंने आपको बैट दे दिया, तो वो बेस्ट बैट्समैन के सभी वर्ल्ड रिकॉर्ड आप तोड़ पाओगे क्या? मैं आपसे दोबारा सवाल पूछता हूँ दोस्तों, ये जो दुनिया का सबसे बेस्ट बैट्समैन है, वो बेस्ट बैट्समैन का बैट मैंने आपको दे दिया, तो ये जो बेस्ट बैट्समैन है उसके सभी वर्ल्ड रिकॉर्ड आप तोड़ पाओगे क्या? आप नहीं तोड़ पाओगे दोस्तों। क्यों? क्योंकि ये जो टूल मैंने आपको बताया हुआ है बैट का, ये टूल आपको मार्केट में मतलब मैच में किस तरीके से इस्तेमाल करना है, इसका जो टेक्निक होता है दोस्तों, ये टेक्निक उसी बैट्समैन के पास होता है। मतलब ये टूल सिर्फ जो है, ये जो बैट है, ये बैट सिर्फ क्रिकेट का गेम प्ले करने का टूल है, लेकिन वो टूल का कैसे इस्तेमाल करना है इसका टेक्निक जो होता है वो इसी के पास होता है। मतलब सिर्फ बैट्स होने से आपके पास काम नहीं चलेगा, टूल होने से काम नहीं चलेगा, आपके पास वो टेक्निक भी होना चाहिए। उसी तरीके से दोस्तों ट्रेडिंग का जो गेम है, ट्रेडिंग के गेम में अगर मान लो कि दुनिया का सबसे बेहतरीन जो ट्रेडर है, सबसे बेहतरीन ट्रेडर का ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी भी आपके पास मिल गया, तो ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी का काम क्या है दोस्तों? ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी का काम है आपको बताना कि एंट्री कहाँ पे लेना है और एग्जिट कहाँ पे लेना है। लेकिन ये जो एंट्री और एग्जिट का काम है, इसको LIVE MARKET में आपको एग्जीक्यूट करने का जब टाइम आएगा, तो एग्जीक्यूट करने के टाइम LIVE MARKET में इसको आपको एग्जीक्यूट करने के टाइम आपके पास एक टेक्निक होना चाहिए। अगर ये टेक्निक आपके पास रहेगा तभी जाके ये जो टूल है, ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी जो आपका टूल है, तो ये ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी के टूल का आप बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल कर सकते हो। तो ये जो टेक्निक है दोस्तों, इसी टेक्निक का नाम है साइकोलॉजिकल स्किल। जी हाँ दोस्तों, साइकोलॉजिकल स्किल जो टेक्निक मैं आपको बता रहने जा रहा हूँ उसी का नाम है साइकोलॉजिकल स्किल। जैसे मैंने आपको बताया कि दुनिया के सबसे बेस्ट बैट्समैन का बैट अगर मैं आपको देता हूँ तो उसके सभी रिकॉर्ड आप तोड़ नहीं पा सकते। उसी तरीके से दुनिया का जो बेस्ट ट्रेडर है, दुनिया के बेस्ट ट्रेडर का ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी भी आपको मिल गया तो भी आप उसके तरीके से रिजल्ट नहीं निकाल पाते। उसके पीछे का रीज़न ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी में नहीं है दोस्तों, उसके पीछे का रीज़न है ये एग्जीक्यूट करने के टाइम आपको जो टेक्निक चाहिए, जो साइकोलॉजिकल स्किल चाहिए, वो साइकोलॉजिकल स्किल आपके पास नहीं रहते। तो ये साइकोलॉजिकल स्किल अगर आपके पास रहते तो आप एक अच्छी तरीके से वो बेस्ट ट्रेडर की तरह रिजल्ट कमा पा सकते हो। तो उसके लिए आपको क्या करना है, ये ये किस तरीके से साइकोलॉजिकल रोल प्ले करते हैं इसको अभी समझ लेते हैं। तो मान लो कि आप मार्केट में ट्रेड करते हो तो मार्केट तो बहुत बड़ा है। मार्केट में आपका काम क्या है? Stock Market में करो, कमोडिटी में करो या फिर करेंसी मार्केट में करो, मार्केट में आपको क्या करना है? आपको सिर्फ बाय और सेल का काम करना है। तो ये बाय और सेल का जो काम करना है उसके लिए आपके पास एक बढ़िया ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी होना चाहिए। ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी का रोल क्या है? ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी आपको एक रूल बेस्ड सिस्टम बनाते बना के देती है। वो रूल बेस्ड सिस्टम में आपके सब रूल डिफाइन रहते हैं कि आपको कौन से रेट पे इंटर करना है और कौन से रेट पे एग्जिट करना है। एंट्री का रूल आपको बता दिया, एग्जिट का रूल आपको बता दिया, तो यहाँ पे ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी का रोल ख़त्म हो गया। तो ये ज़्यादातर दिमाग का काम है, तो इसको हम लोग बोल सकते हैं इंटेलेक्चुअल स्किल। तो यहाँ पे ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी का रोल समाप्त हो गया। तो फिर यहाँ पे आपको जो रेट का एंट्री का और एग्जिट का प्राइस मिलेगा, इसको आपको मार्केट में एग्जीक्यूट करना पड़ेगा। तो एग्जीक्यूट करने का जब टाइम आता है तब माइंड का आपका रोल काम में आता है। तो आपका मन क्या करता है दोस्तों, ये जो आपका मन है इसकी वजह से क्या होता है, एक तो आपका अर्ली एंट्री या एग्जिट हो जाता है या फिर आपका लेट एंट्री या एग्जिट हो जाता है। तो ये एग्जीक्यूशन के टाइम में आपको किस तरीके से प्रॉब्लम आ रहा है, साइकोलॉजी में आपके किस तरीके से इश्यू आ रहा है, तो क्या होता है दोस्तों, यहाँ पे जो आपका मन है, यहाँ पे आपका जो दिल है, उसकी वजह से क्या हो जाता है, एक तो आप अर्ली एंट्री कर लेते हो, एंट्री का काम जल्दी हो जाता है, या फिर एंट्री का काम आपका लेट हो जाता है। उसी तरीके से एग्जिट के टाइम भी क्या होता है, एग्जिट के टाइम भी आपका एक तो अर्ली एग्जिट हो जाता है या फिर आपका लेट एग्जिट हो जाता है। अब ये अर्ली और लेट एग्जिट कब होता है, कैसे होता है, इसको मैं अभी आपको एक्सप्लेन करके बताता हूँ। जैसा कि मैंने आपको बताया, आपका ये जो ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी है, ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी आपको क्या करेगा, ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी सिर्फ आपको बता देगा कि आपको कौन से रेट पे बाय करना है, कौन से रेट पे सेल करना है। तो ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी का काम इतना ही है कि आपको बताना है कि क्या करना है, क्या नहीं करना है। अभी मान लो कि आपके पास ऐसा एक ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी है जिसमें आपको सटीक तरीके से सब कुछ बता दिया है कि आपको कौन से रेट पे इंटर करना है और कौन से रेट पे एग्जिट करना है। तो ये बताने के बाद आपको मान लो कि यहाँ पे आपको ऐसा सिग्नल आ गया कि आपको बाय करना है दो सौ दस रुपये पे, आपका स्टॉप लॉस जो है वो स्टॉप लॉस आपको लगाना है दो सौ आठ रुपये पे और आपको एग्जिट जो करना है वो एग्जिट आपको करना है दो सौ बीस रुपये पे। तो यहाँ पे जब आपका बाय का टाइम आता है, जब आपको ऑर्डर पंच करने का टाइम आता है, तो यहाँ पे आपका एक तो लेट एंट्री हो जाता है या फिर आपका अर्ली एंट्री हो जाता है। ऐसा क्यों होता है इसको आप समझ लीजिए। तो जब आप मार्केट में देख रहे हो दोस्तों, तब आप अकेले नहीं रहते। आपको ऐसा लगता है कि आप अकेले हो, लेकिन आप अकेले नहीं रहते। सबसे पहले आपके पास आप एक न्यूज़ चैनल देखते हो, फिर उसके बाद आप बहुत सारे Telegram Channel में जुड़े हुए होते हो, Whatsapp Group में जुड़े हुए रहते हो। फिर उसके बाद आप क्या करते हो, किसी एनालिस्ट को फॉलो करते हो सोशल मीडिया के ऊपर।
फिर उसके बाद आप क्या करते हो, आप पेड़ के Tips लेते हो, एडवाइजर्स ले एडवाइजर्स को फॉलो करते हो। तो मान लो कि आपके ट्रेडिंग स्ट्रेटजी में आपको बता दिया 210 पे बाय करना है, लेकिन ये जो सोर्सेस है, ये सोर्सेस में से किसी एक सोर्सेस ने आपको बता दिया कि सेल करना है, तो आपका ट्रेडिंग स्ट्रेटजी आपको बता रहा है बाय करने के लिए, ये सोर्सेस आपको बता रहे हैं सेल करने के लिए, तो इसकी वजह से क्या हो जाता है, कन्फ्यूजन क्रिएट हो जाता है। तो ये कन्फ्यूजन क्रिएट हो जाने के वजह से क्या हो जाता है, यहाँ पे आपका लेट एंट्री हो जाता है। फिर उसी तरीके से आपके ट्रेडिंग स्ट्रेटजी ने मान लो कि अभी आपको बोला है कुछ नहीं करना है, शांत बैठे रहना है, लेकिन इसमें से कोई एक सोर्स आपको बता देता है बाय करना है, तो आप क्या कर लेते हो, 210 का प्राइस आने से पहले 209 रुपये पे ही आप बाय कर लेते हो। तो यहाँ पे आपका अर्ली एंट्री हो जाता है। तो अर्ली एंट्री के पीछे का रीज़न क्या है, अर्ली एंट्री के पीछे का रीज़न होता है आपका ये ये जो सोर्सेस है, ये जो सोर्सेस को आप फॉलो करते हो और ये ट्रेडिंग स्ट्रेटजी को आप फॉलो नहीं करते, इस ये यही एक में वो रीज़न होता है आपके अर्ली एंट्री और एग्जिट का। वाइस वर्सा एग्जिट के लिए भी उसी तरीके से जो आप अर्ली एग्जिट करते हो और लेट एग्जिट करते हो उसके पीछे का रीज़न भी यही है। तो यहाँ तक जो मैंने आपको बताया था ये सब साइकोलॉजिकल स्किल का जो बेसिक कंसेप्ट था वो बेसिक कंसेप्ट का इंपॉर्टेंस मैंने आपको बता दिया। और आपके ट्रेडिंग में जो मेन प्रॉब्लम आते हैं, ये जो एरर आप करते हो अर्ली एंट्री का और अर्ली एग्जिट का जो एरर करते हो उसके पीछे का रीज़न मैंने आपको बता दिया है। तो यहाँ पे आपको एक बात का ख्याल रखना है कि जो भी आपका ट्रेडिंग स्ट्रेटजी बताएगा उसी तरीके से आपको मार्केट में काम करना है। ये बाकी के जो सोर्सेस है, ये बाकी के सोर्सेस को वो टाइम बीइंग के लिए आपको कम्प्लीटली इग्नोर करना है। तो ये जो स्किल है, ये स्किल अगर आप आपके सिस्टम में मेंटेन करके रखते हो तो आगे आप एक प्रोफेशनल ट्रेडर बन पाओगे। तो यहाँ पे अपना एक टेलीग्राम का चैनल है प्रोफेशनल ट्रेडर Nayan Pokharkar के नाम से, जहाँ पे चौबीस हज़ार से भी ज़्यादा लोग जुड़े हुए हैं। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दिया हुआ है। यहाँ पे मैं फ्री में सिग्नल देता हूँ। ये जो भी सिग्नल रहते हैं दोस्तों, ये फ्री में सिग्नल रहते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे सिग्नल दिया था एक्सिस बैंक का कौन से रेट पे सेल करना है, स्टॉप लॉस क्या है। उसी तरीके से यहाँ पे ये सिग्नल के ऊपर बीच बीच में कब प्रॉफिट बुक करना है मैं भी यहाँ पे बता देता हूँ कि कब आपको कौन से रेट पे कब प्रॉफिट बुक करना है। यहाँ पे जो फ्री में Tips देता हूँ वहाँ पे बहुत सारे लोग खुद के अकाउंट में ट्रेड करते हैं, उनके अकाउंट का भी मैंने यहाँ पे रियल ट्रेड प्रूफ दिखा गया दिखा दिया है, उनको कितना प्रॉफिट हुआ है ये भी दिखा दिया है। उसी तरीके से ये जो सिग्नल मैं आपको देता हूँ उसी सिग्नल के ऊपर मैं मेरे खुद के अकाउंट में भी ट्रेड करता हूँ, उसका भी मैंने यहाँ पे रियल ट्रेड प्रूफ बता दिया है with the exchange execution order number और एग्जीक्यूटर स्टेटस के साथ। और यहाँ पे जब मैं ट्रेड करता हूँ तो मेरा सबसे ज़्यादा फोकस रहता है रिस्क रिवॉर्ड रेशो के ऊपर। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एक्सिस बैंक का जो सेल का सिग्नल दिया था वहाँ पे मुझे risk reward ratio almost one S to seven का मिला हुआ था। तो ये जो सर्विस है ये कम्प्लीटली FREE service है। अगर आपको ये फ्री में Tips चाहिए तो आप ये Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हो। इसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन की बॉक्स में भी दिया हुआ है।
और यहाँ पे आपके स्क्रीन पर भी अभी दिखाई दे रहा है। तो अगर आपको चाहिए तो आप ये Telegram Channel के FREE service को ज्वाइन कर सकते हो। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर किसी नए टॉपिक के ऊपर आपको वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में वैसा बता दीजिए, मैं आपको वो वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूँगा। और इसी तरीके से एजुकेशनल वीडियो अगर आपको देखने हैं तो ये चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए। तो जैसे ही मैं नया कोई वीडियो लॉन्च करता हूँ तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। Thank you very much.